हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का Unique Lecture के इस नए वीडियो पर। मेरा नाम है मोहित पांडे। स्टूडेंट्स, हम लोग क्लास टेंथ के mathmatics का लेसन नंबर नाइन त्रिकोणमितीय अनुपात एवं आशंकाओं के बारे में अध्ययन कर रहे थे। स्टूडेंट्स, हम लोग अभ्यास प्रश्न 9.1 का प्रश्न नंबर सात तक हल कर लिया था। आज हम लोग प्रश्न नंबर आठ से हल करेंगे। ध्यान दीजिएगा, इसमें दिया है कि यदि cos theta बराबर under root three by two, तब सिद्ध कीजिए कि four cos cube theta minus three cos theta is equal to zero. हमको ये प्रूव करके दिखाना है। जब, जब इस प्रकार की वैल्यू दे रखी होती है, बेसिकली इसमें वैल्यू कॉस में दे रखी है और सिद्ध भी कॉस में करना है, तब हम पाइथागोरस की प्रमेय नहीं लगाते हैं, इस प्रश्न को हम डायरेक्टली हल करते हैं। चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। लिखेंगे हल में दिया है, क्या दिया है, cos theta is equal to under root three by two। यहां लिखेंगे तब एल एच एस हम लोग को कितना दे रखा है, four cos cube theta minus three cos theta. तो यहां लिखेंगे L H S is equal to four cos cube theta minus three cos theta. So four cos theta की वैल्यू है under root three by two, so यहाँ पे फिलअप कर देंगे, under root three by two का घन हो जाएगा minus three under root three by two. ध्यान दीजिएगा, जब रूट थ्री का घन करेंगे तो ये आपका आ जाएगा सत्ताईस, टू का जब घन करेंगे तो ये आपका आ जाएगा आठ माइनस तीन एक कम तीन और अंडर रूट थ्री और बटे आपका आ जाएगा टू। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये फोर से एट कट जाएगा, चार एक अन्नम चार, चार दूनी आठ। यहाँ पे आपका बचेगा अंडर रूट सत्ताईस बटे दो माइनस तीन अंडर रूट तीन और बटे दो। थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हम सत्ताईस को तोड़ेंगे। सत्ताईस को हम लिख सकते हैं नौ गुणे तीन बटे लिखा है दो माइनस तीन अंडर रूट तीन और बटे दो। इस नौ को जब रूट से बाहर निकालेंगे तो ये तीन हो जाएगा और अंडर रूट में तीन बटे दो माइनस तीन अंडर रूट तीन बटे दो। ध्यान दीजिएगा, तो ये वैल्यू प्लस में दे रखी है और ये वैल्यू माइनस में दे रखी है, तो प्लस माइनस आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो यहाँ पर आपका बचेगा ज़ीरो। यही हमको सिद्ध करना था, आर एच एस बराबर।
स्टूडेंट्स, अब आप इस प्रश्न का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हाँ तो स्टूडेंट्स, आपने इस प्रश्न का स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम आगे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हाँ तो स्टूडेंट्स, अब हम लोग प्रश्न नंबर नौ हल करेंगे। इस प्रश्न में दिया है कि यदि tan थीटा बराबर रूट टू माइनस वन, तब सिद्ध कीजिए कि कॉट थीटा बराबर रूट टू प्लस वन। ये हमको सिद्ध करके दिखाना है। स्टूडेंट्स, इस प्रश्न को लगाने के कई तरीके होते हैं, पर हम आपको सबसे अच्छा और सरल तरीका बताएंगे। ध्यान दीजिएगा। इस प्रश्न में लिखेंगे हल और हल में लिखेंगे दिया है। क्या दिया है? tan थीटा बराबर under root two minus one. कह रहा था तब कॉट थीटा बराबर सिद्ध कीजिए under root two plus one. तो यहाँ लिखेंगे हम तब, तब एल एच एस बराबर, एल एच एस कितना दिया स्टूडेंट्स? एल एच एस दिया है कॉट थीटा। यहाँ लिखेंगे एल एच एस बराबर कॉट थीटा। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ लिखेंगे कॉट थीटा। अब स्टूडेंट्स, हम कॉट थीटा को क्या लिख सकते हैं? कॉट थीटा को हम लिख सकते हैं वन ओवर टेन का थीटा, और टेन थीटा बराबर हम लोग को ध्यान दीजिएगा कितना दिया है, root two minus one. So ये लिखेंगे कॉट थीटा, टेन थीटा की वैल्यू कितनी है, root two minus one. So यहाँ रख देंगे रूट टू माइनस वन। जब इस प्रकार प्रकार के प्रश्न दिए होते हैं तब हम लोगों ने क्लास नाइन्थ में पढ़ा था परिमेयीकरण करना। हम यहाँ प्रश्न का परिमेयीकरण करते हैं। यहाँ लिखेंगे परिमेयीकरण करने पर इस प्रश्न का हम करेंगे परिमेयीकरण। परिमेयीकरण कैसे करते हैं, ध्यान दीजिएगा। लिखेंगे cot theta is equal to one by root two minus one. जब ऐसे दिया होता है प्रश्न तो यदि यहाँ पे माइनस में दिया है तो हम प्लस से ऊपर नीचे गुणा करते हैं। देखिए कैसे करते हैं। यहाँ लिखेंगे रूट टू प्लस वन, यहाँ भी ऊपर भी गुणा कर देंगे root two plus one. Basically students ये आपस में कैंसिल आउट हो जाता है, यहाँ पे वन लिखा होता है, वन से गुणा करोगे तो वैल्यू वही आएगी, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ हो जाएगा आपका ये cot Theta is equal to root three root two, sorry student root two plus one, जब वन से गुणा होगा तो ये आपका आ जाएगा रूट टू प्लस वन। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिखा है root two minus one root two plus one, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ये हो जाएगा a minus b a plus b. Formula होता था a square minus b square, एक फार्मूला हम लोगों ने पढ़ा था a minus b a plus b, ये होता था a square minus b square. इस फार्मूले को यहाँ अप्लाई करेंगे तो पहले हो जाएगा रूट टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। सो ये आपका आ जाएगा कॉट थीटा बराबर root two plus one, root two का जब वर्ग करेंगे तो रूट में फोर आ जाएगा और फोर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू हो जाएगी, और माइनस वन का वर्ग करोगे तो वन ही। तब यहाँ पर स्टूडेंट्स हो जाएगा कॉट थीटा बराबर root two plus one, two में से वन माइनस करोगे तो कितना बचेगा, वन। सो कॉट थीटा बराबर रूट टू प्लस वन। और स्टूडेंट देखिए ध्यान दीजिए तो हमको यही सिद्ध भी करना था, ये आपका हो जाएगा आर एच एस। स्टूडेंट्स ये प्रश्न आपको समझ में आया होगा। अब आप इस प्रश्न का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हाँ तो स्टूडेंट्स आपने इस प्रश्न का स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम आगे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हाँ तो स्टूडेंट्स अब हम लोग प्रश्न नंबर दस देखेंगे। इसमें दिया है कि यदि कॉस थीटा बराबर चार बटे पाँच है तब सिद्ध कीजिए कि tan थीटा बटे एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा बराबर साइन थीटा बटे सेक थीटा। हमें इसमें बच्चों दिया है कॉस थीटा की वैल्यू दे रखा है और कह रहा है कि इतने बराबर इतना सिद्ध कीजिए। देखिए इस प्रश्न को कैसे लगाते हैं। सबसे पहले लिखेंगे हल और हल में लिखेंगे दिया है। क्या दिया है, कॉस का theta is equal to four by five. Students आप लोगों को ये ट्रिक पता होनी चाहिए, इसके मदद से आप प्रश्न को अच्छे से हल कर पाएंगे। ध्यान दीजिएगा, कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण। जो ये ऊपर की वैल्यू दे रखी है ये आधार है, जो नीचे की वैल्यू दे रखी है ये कर्ण है। अर्थात हमको आधार पता है और कर्ण दिया है। आधार कितना दिया है हम लोग को, चार दिया है। कर्ण कितना पता है हम लोगों को, पाँच पता है। आधार चार पता है और कर्ण पाँच पता है। आप ट्रायंगल में लिख लीजिए। इसके बाद हम लोग को लंब की वैल्यू निकालनी है। यहाँ पर हम कौन सी थ्योरम लगाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस की प्रमेय क्या होती है? कर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। कर्ण इसमें हम लोग को दिया हुआ है पाँच, पाँच का वर्ग, लंब तो हम लोग को ज्ञात ही करना है, सो लंब को एज इट इज लिख देंगे। आधार दिया है फोर, तो फोर का वर्ग, फाइव, पाँच का वर्ग करेंगे तो आ जाएगा आपका पच्चीस बराबर लंब के वर्ग को एज इट इज लिख देंगे प्लस चार का वर्ग करोगे तो आपका आ जाएगा सोलह। अब ध्यान दीजिएगा, ये प्लस में है, इसको इधर भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा, अर्थात यहाँ पर आ जाएगा लंब का स्क्वायर बराबर पच्चीस माइनस सोलह। ध्यान दीजिएगा, लंब का स्क्वायर बराबर पच्चीस में से सोलह घटाओगे तो आपका बचेगा नौ। जब आप इधर से लंब से स्क्वायर हटाओगे तो इधर आपका लग जाएगा अंडर रूट नौ। यहाँ पे आप लंब बराबर रूट नौ का वैल्यू कितना होता है, मान कितना होता है, तीन होता है। लंब की वैल्यू हम लोगों ने फाइंड आउट कर ली है थ्री, सो हम यहाँ पे लिख देंगे लंब बराबर हम लोगों ने फाइंड आउट किया है तीन। अब देखिए क्या कहता है, तब सिद्ध कीजिए कि tan थीटा बटे one plus tan square theta बराबर साइन थीटा बटे सेक थीटा। देखिए इस प्रकार के प्रश्नों को कैसे हल करते हैं। यहाँ पे लिखेंगे तब, तब करने के बाद में डैश करेंगे, L H S, L H S बराबर हम लोग को दिया है tan थीटा बटे one plus tan square theta. अब स्टूडेंट्स हम लोग को पता होना चाहिए कि tan थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार होता है। सो लंब कितना दिया है तीन, आधार कितना दिया है चार। यहाँ पे बटे लगाएंगे, वन है तो वन प्लस यहाँ भी tan theta tan square theta है तो टेन स्क्वायर थीटा प्लस तीन बटे चार हो जाएगा, वर्ग है तो वर्ग कर देंगे। ये आपका आएगा तीन बटे चार, नीचे वन, इसका तीन का वर्ग करोगे तो तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, चार का करोगे तो चार चौक सोलह हो जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ऐसे रहेगा तीन बटे चार, डिवाइड में आपका रहेगा वन, ये आप इसे हर समान कर दीजिए तो सोलह एक कम हो जाएगा सोलह प्लस नौ और बटे आपका हो जाएगा सोलह। हाँ तो स्टूडेंट्स अब ये आपका हो जाएगा तीन बटे चार और सोलह और नौ को जोड़ोगे आपका हो जाएगा पच्चीस और बटे हो जाएगा आपका सोलह। अब ध्यान दीजिएगा आप, इतने मान के ये वाला जो पूरा वैल्यू है ये भाग में दे रखा है। इसको कैसे सॉल्व करते हैं, बहुत इजी तरीका होता है। सर्वप्रथम आप लिख दीजिए तीन बटे चार भागे पच्चीस बटे सोलह। ध्यान दीजिएगा तीन बटे चार भाग के जगह आप गुणा लगाओगे, नीचे के वैल्यू ऊपर चली जाएगी, ऊपर की वैल्यू नीचे चली आ जाएगी, हो जाएगा सोलह बटे पच्चीस। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा चार एक कम चार, चार चौक सोलह, चार ते कितना हो जाएगा बारह बटे कितना आ जाएगा पच्चीस। ये आपका क्या निकल कर आया स्टूडेंट्स, ये आपका निकल कर आया है एल एच एस, ये निकल कर आया है एल एच एस बराबर, ये आपका आया है L H S, L H S बराबर आया है बारह बटे पच्चीस। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे आर एच एस बराबर दिया था तो आप लेंगे आर एच एस बराबर क्या दिया स्टूडेंट्स, साइन थीटा बटे सेक थीटा। अब आपको बेसिक ट्रिक आनी चाहिए, लाल बटे कक्का की। तो साइन थीटा बराबर क्या होता है स्टूडेंट, लंब बटे कर्ण होता है। लंब दिया है तीन और कर्ण कितना दिया है पाँच दिया है, तो यहाँ रखेंगे तीन बटे पाँच बटे सेक थीटा। सेक किसका उल्टा होता है, सेक उल्टा होता है कास का, तो ये क्या हो जाएगा कर्ण बटे आधार। तो कर्ण कितना दिया है पाँच और आधार कितना दिया है चार, तो ये हो जाएगा पाँच बटे चार। अब ध्यान दीजिएगा इसको सॉल्व करने का, ये आप एज इट इज रोकिए और ये इसके भागे लगा हुआ है। सो तीन बटे पाँच भागे पाँच बटे चार, सो ये आपका हो जाएगा तीन बटे पाँच। भाग को जब गुणा में चेंज करेंगे तो नीचे जो लिखा होता है वो ऊपर, जो ऊपर लिखा होता है वो नीचे। मतलब स्टूडेंट्स जो अंश में होता है वो हर में आ जाता है, जो हर में होता है वो अंश में चला आ जाता है। अब ध्यान दीजिएगा, हो जाएगा चार बटे सॉरी स्टूडेंट्स, चार बटे पाँच, चार तीन बारह, पचहम पच्चीस। ये आपका कितना आ गया स्टूडेंट्स, आर एच एस। अब आप ध्यान दीजिएगा तो आपका एल एच एस भी बारह बटे पच्चीस आया है, I H S भी बारह बटे पच्चीस आया है। ये हमको सिद्ध कहने के लिए कह रहा था। अब नीचे यहाँ लिख दीजिएगा, अतः एल एच एस बराबर आर एच एस, यहाँ पे आप लिख दीजिएगा हेंस प्रूव्ड। स्टूडेंट्स अब आप इस प्रश्न का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हाँ तो स्टूडेंट्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं आप लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। स्टूडेंट्स आपको क्लास टेंथ के mathmatics और विज्ञान के आंसर भी सॉल्व करवाए जाएंगे। आप इस वीडियो के साथ बने रहिए, इस चैनल के साथ बने रहिए। धन्यवाद।